स्रीकिष्ण कहते हैं कि दुनिया से क्या लेना है और दुनिया को क्या देना है कोई ना किसी को कुछ दे पाया है और ना ही कोई किसी से कुछ ले पाया है अता दुनिया को छोड़ो और एक बात को गाठ बांध लो कि ये दुनिया किसी को जीने नहीं देती है सीधे चलने वा लेको तुम सीधे क्यों नहीं चलते हो आप बस अपने खिलाप मत होना अपने हिसाब से और अपने खुशी के लिए सब करो प्रेम को मन में बसा लो फिर देखना आपको अपनी आत्मा की आवास सुनाए देनी लगेगी देखिए अगर मुझे ये परतीफ है कि मैं सही हूं त लेकिन अगर मुझे पता है कि मैं गलत हूं तो मैं एक छोटे बच्ची से भी डाउट सुनने के लिए तयार हूं और अक्सर जब हम दुनिया से हटकर कुछ करने लगते हैं तो दुनिया का आपके खिलाप होना कोई बड़ी बात नहीं है अगर आप सही हूं तो डटे रहे जो आज आपकी बुराइया कर रहे हैं कल वही आपके गुनगान करेंगे और दूसरों को आपके सफलता के किस्स सुनाते नहीं ठखेंगे जब सारी दुनिया आपके खिलाप होने लगे आपको तब भी वही करना चाहिए जो आपका दिल कहता है और जो आपके परिवार और आपके लिए सही हो आपको काम करते ही रहना चाहिए एक समय ऐसा आता कि दुनिया भी आपके साथ ही चलने लगती है पहले दुनिया उसका विरोध करेगी बाद में उसका समर्थन भी करने लगती है आप जो भी करे करते हैं बस इतना ध्यान रखिए वह आपके और आपके प्रिवार के लिए और हो सके तो समाज के लिए भी सही हो देखिए ये तुमानकर ही चले आप चाहे कुछ अच्छा करे ये बुरा लोग आपके खिलाफ होंगे ही कितने लोग आपके खिलाफ या साथ होते हैं ये आपके लोग प्रियता पर निर्वार करेगा अब बात आता ह कि ऐसे समय में क्या करना चाहिए तो सरी किशन कहते है अगर हर तरफ से लोग आपके खिलाफ ही बोल रहे हैं तो सबसे पहले तो ये समझने की कोशिश करें कि ऐसा क्या है जिससे लोग आपके खिलाफ हो रहे हैं इस चीज के समझने के लिए मैं हमेशा एक तक्नीक इस्तमाल लाता हूँ वाब भी कर सकते हैं मैं खुद को उनकी जगह रख कर सूचता हूँ जो लोग आपके खिलाप या या आप से आसाहमत हैं उनके जगह खुद को रख कर सूचे कि अगर आप उनके जगह होती तो आप क्या सूचते हैं आपके बातों को कोई सुनेगा नहीं या नहीं सुन रहा है ऐसे मैं आप दो चीज कर सकते हैं धहरी रखिए जब सारी दुनिया आपके खिलाप खड़ी हो ऐसे मैं आप जो कर सकते हैं वो है सब्र समय पर भरोसा रखिए सबसे पहले बात तो यह है कि समय चाहे जैसा भी हो बदलता जरूर है और बुरा समय की तो खास बात होती है कि ये आपके अंदर के चीपी परतिबा को बाहर निकालने का अफसर परदान करता है इस समय आपको ये भी पता लगेगा कि कौन अपना कौन पराया है सच के रहा पे चलिए जो आपके और समाज के लिए सही है वही कीजिए फिर चाहे पूरी दुनिया है आपके खिलाब क्यों ना सरकुष्ण कहते है आप दुनिया की उलज में अपने सपने भूल जाते दुनिया आपको परिसान करेगी आपसे कहेगी कि तू कुछ नहीं कर पाएगा आपको गिराने की कोशिस करेगी आपसे जलेगे आपको भटकाने की कोशिस करेगी आपके एक बार के छोटी सा सवलता को बहुती बड़ा बना कर आपको चिडाएगी आप अगर उन पर ध्यान दोगे तो आपको लगता है कि आप कुछ कर पाओगे जे नहीं आपको उन पर ध्यान नहीं देना अगर आप उन पर ध्यान दोगे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे बस आपको एक चीज़ सिखनी है नजरंदाज और खुद पर विश्वास रखना है आपकी मैनत किसी ना किसी जगह जरूर दिखेगी आप बस थोड़ा धैड़ी रखिए आप खुद पर विश्वास रखोगे तो आप खुद उम्मीदों पर खड़े उतरोगे आप उससे भी बैतर करकर दिखाओगे और अभी तक आपके जीबन में दुनिया का प्रेसर नहीं आ है तो अभी तक सफलता के रास्ते पर आप हो ही नहीं आप बविश्वे में एक शिमतकार से अतिदिक सफल हो जाते हैं आप अपने देश में एक सूपरस्टार एक रोल मॉडल बन जाते हैं हर जगह आपके बारे में जर्चा लोग आपको जानना चाहते हैं जब आप अपने आत्म कथा लिखने का फैसला करते हैं लेकिन जब आप अपने आत्म कथा लिखने बैखते हैं तो आप समझते हैं कि आपने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे आपको सफलता में आप समझते हैं आपको इस सफलता सिर्फ एक सईयोग से में अगर आपको सफलता के द्वार में जाना है तो आपको सारी हदे पार करनी ही होगी आपकी जो भी खराब आदते हो सारी आदते को छोड़ना है और आपको अच्छे आदतें अपनानी ही होगी आप कहीं से कुछ भी चीज को सिखे तो उसे आप एक पर अपना कर जरूर देखे ज्यादे नहीं तो सिर्फ दस दिन तो करो लाखों विद्यार्थियों की ये बुरी चीज है कि उन्हें ग्यान फालतो का लगता है और कुछ लोगों को अच्छा लगता है तो उन्हें अपनाना नहीं है बिद्यार्थियों को सफलता के रास्ते पर दिन पर दिन कुछ नया करते रहना बहुत जरूरी है और दिरे दिरे खुद को बदलना भी जरूरी है पर बहुत लोग इसे नजर अंदाज करते हैं और एक समय के बाद सपनों को भूल के इसी जिन्दिकी में उलच जाते हैं कोई भी वेक्ति आपका सईयोग तब करेगा जब आपके पास कुछ लेने के लिए है इसलिए जब पूरी दुनिया आपके एक लाफ हो जाए तो यह ऐसा वक्त है जहां आपको अपनी कमजुरियों को उटाने का अफसर है दूसरे दृस्टिकोन में आपको अकेले चलने का येक अफसर विप्राप्त होता है जिसमें आप स्वैमात मिड़भर बनकर अकेले लक्षे की ओर चलने का प्रयास करते हैं और जब आप सफल हो जाते हैं, तो आपके साथ पूरा संगठन और काइनात आपके सामने होगा। जब हर चीज आपके खिलाफ हो रही हो, तो आपको आगे बढ़ते रहना चाएं, और बिना प्रेरना हीन वे अपने गलतियों का विसलिसन करते हुए, अपने कमजोर विंदूओं का मुल्यांकन करते हुए, अपनी कारवाई के फल के बारे में सूशे बिना, लगतार फिफलत सुधार कर सीखना होगा, यदियान में रखते हुए, कि एक दिन जब आप सफल हो जाएगे, तो आपको प्रेरित करने के लिए कहा जाएगा, तो आपके पास अपने पुस्तक के लिए प्रयाप्त सामग्री होगी, इसलिए यदियाप महसूस कर रहे हैं, कि सब कुछ आपक हो रहा है, तो इस पल में भगवान को धन्यवाद करें, क्योंकि वह आपको अपनी आत्म कथा के लिए प्रयाप्त समग्री दे रहा है, आपके जीवन में जो भी समस्य हो, वह एक नएक दिन जरूर दोगा, और आपको कभी भी हार नहीं माननी चाहें, आप अपनी जीवन म में कई सिस्य अध्यन करते थे, कुछ सिस्य की एक छापूरी होने पर एक दिन संतनी उन्हें बुला कर का, कि अब तुम लोगों को समाज के कठोर नियमों का पालन करते वे, बिनर्मता से समाज की सिवा करनी होगी, तो एक सिस्य ने कहा, गुड़ो देव, हर समय बिनर्मता से काम नहीं चलता, तो संत समझ के कि अभी भी इसमें अभी मान मौझूद है, थोड़ी दिर बाद मौन रहने के बाद, उन्होंने कहा, जरा मेरे मुग के अंदर ध्यान से दिख कर बताओ, कि कितने दाद रहे गया हैं, बारी बारी से सभी सिस्यों ने संत का मुग देखा, तो एक साथ बोले कि आपके सभी दाथ चूट चूट चुके हैं, तो संत ने का कि जीव है या नहीं, तो सिस्यों ने समझा कि गुरोजी बजाग करें, और बोले उसे देखनी की जड़त नहीं, जीव अंत तक साथ रहती हैं, उसने का ये बहुत यजीब बात है, जीव जन नहीं जोड़ती हैं, क्योंकि उसमें लोज है, वो विनर्म वोकर अंदर पड़ी रहती हैं, क्योंकि उसमें किसी तरह का एहंकार नहीं है, उसमें विनर्म ताक से सब कुछ सहने की सकती हैं, इसलिए वो हमारा हमेशा साथ देती हैं, जबकि दाथ बहुत कठोर होते हैं, औ पर उन्हें अपने our ताप्रा बिमान होते है। वह जानते हैं कि उनके कारण इन्सान के खुपसरुती बढ़ते है। इसलिए वह बहुत कठोर होते है। और उनका यही एहनकार और कठोरता उनकी बरवादी का कारण बनते है। कर दो कर दो